जी विदाउट अड्रेस को प्रेस के वे आपने पलटावा कैसे करना है आपने पहले आपने ये करना है कि इस थरह से हाफ एंच आपने फोल्ड कर लेना है ठीक है असलाम अलीकुम विल्वर्ज मैं हूँ अमरीन और आप देख रहे हैं अमरीन और फिट आइडियाज आज हमा क्लास थी जो कि बहुत ही डिटेल के साथ वह क्लास थी जिनसे वह क्लास मिस हो चुकी है फर्स सेकेंड और थर्ड तो सकलेंग में डिसक्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी वहां जाके आप इसली वाच कर सकते हैं अच्छा जी हमारी फोल्ड क्लास होने जारी है फोल्ड को पड़ावा करने के बाद जब हमारा कॉर्णर आते है तो उसको किस तरह से फोल्ड करना और इजी मैथट से मैं बताऊंगी जिनसे वह सारे जो प्रॉब्लम फेस कर रही होती हैं वह सारी चीज़ें मैं बताऊंगी क्योंकि जब पलटावा करती हैं तो उनकी क्रीज यह सा मॐ ठूंहाना है तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि वीडियो को फुल वाच करना हैं क्योंकि बहुत सारी और वाली है तो उनकी को फूल वाज चाईगा शप्रोप करके हो और कानली जो नए है में इस चैनल पर वह सब्सक्रा gherdकश प्रेस कर दें और शेयर कर दें ताकि जो भी रोज आने वाली वीडियो है वो टाइम टी टाइम आपको मिलती रहेगी और बहुत ही इंफोर्मेटिव वीडियो आपके लिए मैं लेकर आ रही हूं तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें आ fallait सबसे हुआता है आपने कंप्रे को प्रेस करके लेना है यह सबसे पहले प्रेस क्रेंब करने के बाद ही अनुक्तंular वह सबसे पहले कहीआत्यों दूरें दूरने कमें यह और करने करना है नुद हर से ओधर हैं क्योंकि इसमें मुझे बताने आपको डायरेक्ट तो यह वरा हम प्रोसेस करेंगे तो इसको मैंने प्रेस कर लेने हैं ठीक है पहले आपने इस तरह से इसे पूल कर लेने हैं इस तरह से देख ले मैंने कितना किया है तो यह मैं हाफ इंच यहां पर जब आपका पल्टावा होता है ब यहां से ब यह पर 202010 को पेर्षा पर 2020न से यहां से भी सब्सक्राण workflow की दिख्वाइं under CP नेれて भी सब्सक्राण पल्टावा इते ह्मिस्क्रा जान से आपका शिर्पीद को mm इस तरह से आपने इसे जो है फूल कर लेना है अच्छा जी जब भी आपना फैब्रे रखें वो इस साइड होनी चाहिए आपका जो भी फैब्रिक होगा वो लेफ साइड होना चाहिए ना के राइट साइड और दूसरी बात ये के जब भी आप कोई कॉर्णर या फिर पर टा या फिर और या फिर चादर या कोई भी वोट अवर तो आपने सेंड दागा यूज्ज करना है और धागा जब आप स्लाइल लगा रहे हों तो आपने इसकी स्लाइल किनारी पर हो और स्लाइल के नीचे फैब्रिक पर ना हो बल्कि यह दोग फैब्रिक के उपर होनी तब तक आपने इससे चलाना है एक सो दोदाफा करने के बाद आपने इसकी स्लाइग करना है जब भी आप स्लाइग करें तो इसका पीछे वाले हिस्से को आपने इस तरह से पकड़ने खीचना नहीं है आपने सिर्फ बैलेंस देना है पकड़ने और इसके बाद एक आपकी light आपकी यहाँ पे होनी चाहिए और साती साथ आप से इस तरह से इसकी तीन यहाँ पर ने चाहिए और एक यहाँ पर ह G doe आपका जो ही कपड़ा वे देद सve उधर न को आपने इसका धागा कट कर लेना है जो भी धागा निकला वहोगा उसे एकसिस करण कर लेना है पिर आपने इस तरह से इसे हाफ इंच यहाफ फूल्ड करना है देन आपने हाफ इंच ऐसे फूल्ड करना है ठीक है ऐसे रखना है हाथ के पुजिशन को देगे अच्छा जी विदाउट अड्रेस को प्रेस के वे आपने पलटावा कैसे करना है आपने पहले आपने यह करना है कि इस तरह से हाफ इंच आपने फूल्ड करने है ठीक है फिर देना आपने फिर इस उंगली को अंदर लेके जाना है और फिर आपने इसे पलटना है ये देखें इस तरह से इस पुजिशन में आपने करना है आपका कपड़ा ऐसे खिचाएं ना ठीक है दुबारा मैं बताती हूँ आपने हाफ इंच अंदर किया कपड़ा को खेचना नहीं है कपड़े को बिल्कुल ही स्मूथ और इजी रहकना है अंदर फोल्ड कर लेना है ये देखें और आप आप इसकी सलाई लगा लेंगे अच्छा जी अब मैं आपको इसकी सलाई लगा के दिखाते हूँ अच्छा जी आपने ये करना है कि ऐसे आपने ऐसे करके कपड़े को अंदर करना है फिर इसके बाद अपने जो फिंगर है आपकी वह आपने ऐसे रखना है और दूसरी वाली जो आपकी फिंगर है वह आपने ऐसे रखना है और फिर आपने इसकी स्लाई लगा देनी है तो बारा से बता रही हूँ आपने एक जो फ्रंट वाली जो है इंडेक्स फिंगर वो आपने इस तरह से आपने करना है दूसरी इंडेक्स फिंगर को आपने इस पोजिशन में रखते हुए आपने इसे लाई लगा लेनी है ठीक है इस तरह से फिर देन आपने इसे कॉर्णर कैसे सीना है इस तरह से भी आपने फोल्ड किया हाफ इंच अंदर कर लिया अगर आपको प्रॉब्लम कर रहा है तो आप इस तरह से कर सकती है या मैं तो डरेक्षी कर लेती हूँ यानि कि इस तरह से आपने करना है इस तरह से ठीक है और इस के बाद आपने इस तरह से फोल्ड करना है ठीक है और फ़र स्लाई आपने ऐसे रख लेनी है और याद रहे जब भी आप सिलाई करते हुए धागों को आपने इस तरह से पकड़ना है धागा छोटा हो जाए तो आपने इस तरह से पकड़के इस तरह से कर लेना है अब आपको मैं दोबारा बताती हुए इंडेक्स फिंगर को आपने इस तरह से करना है फिर आपने इस त लगानी है कि देख सकते हैं अच्छा जी इसका पलटावा का यह फाइनल लुक देख सकती है यह विदाउट प्रेस पलटावा है जो कि इसली सानी से ही हो जाता है इसे लिए मैंने उन्हें प्रेस करके बताया है कि प्रेस करने के बाद आपने किस तरह से पलटावा करना है पहले आप प्रेस करें कपड़े को और उसके बाद देन आपने इसे पलटावा करना है अच्छा आप कपड़ा जब आप भी पलटा स्ट्रिच करना है जब आप उसमें पर्फेक्ट हो जाएंगी तो फिर आप क्या करें कि सेल्फ पल्टावा खुछ से करें खुछ से पल्टावा करें विदाउट प्रेस और फिर उसमें जो भी मिस्ट्रेक आएंगी क्योंकि शुरू में तो मिस्ट्रेक साहती हैं जब लगेंगी तो पर्फेक्ट करने लगेंगी तो मुझे दें अजाज़त अपना बहुत ख्यार रखेगा अल्ला हाफिस